नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पे। और आज की वीडियो हमारी सभी वीडियो से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको OBE portal खास तौर पे यूज़ कैसे करना है और साथ ही में मैं आपको बताऊंगा कि उसके ऊपर से आपको क्वेश्चन पेपर जो है वो कैसे डाउनलोड करने हैं। उसके बाद मैं ये भी बताऊंगा कि आपको आंसर शीट जो है अपनी वो कैसे अपलोड करनी है। सो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, सो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखना और इस वीडियो को अपने सभी क्लास ग्रुप में शेयर कर देना ताकि उन्हें भी पता चल सके, उन्हें भी कोई दिक्कत का सामना ना करना पड़े OBE के टाइम पर। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी को बता दूं कि अगर आप एलएलबी की तैयारी करना चाहते हो, खास तौर पे DU LLB की तैयारी करना चाहते हो और इस बात से चिंतित हो कि आपको तैयारी कैसे करनी है, क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, तो आपको बिल्कुल भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि द लीगल इंडियन एप्लीकेशन आपके लिए लेकर आया है full fledge courses DU LLB और एलएलबी को लेकर। अगर आप इनमें एडमिशन लेना चाहते हो तो जल्द से जल्द आप डाउनलोड कीजिए द लीगल इंडियन एप्लीकेशन को। इसके अंदर आपको full lecture online classes provide कराई जाएंगी और इनका जो कोर्स है वो बहुत ही अच्छा है, क्योंकि मैंने खुद एप्लीकेशन डाउनलोड करके उस पर ऊपर विजिट किया और मैंने चेक किया, तभी मैं आकर यहाँ पे आपको रिव्यू दे रहा हूँ। आप इसे डाउनलोड कर सकते हो, काफ़ी अच्छे कोर्सेज हैं और ख़ास तौर पे जो सर आपको प्रिपरेशन करा रहे हैं वो सर खुद दिल्ली हाई कोर्ट में एडवोकेट है, तो बहुत अच्छी प्रिपरेशन जो है आपकी वहाँ पे हो सकती है। साथ ही में आपको वहाँ पे ऑनलाइन डाउट क्लियरिंग का क्लियरिंग का ऑप्शन भी मिलता है, जिसमें आप ऑनलाइन चैट कर सकते हो सर के साथ, और भी बहुत सारी ऑप्शन जो है आपको एप्लीकेशन में मौजूद है। अगर आप इसे डाउनलोड करना चाहते हो तो मैंने इसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप इसे जाकर डाउनलोड कर सकते हो। साथ ही में अगर आप इनके कोर्सेज लेते हो तो मेरा कोड यूज़ करना ना भूले, मेरा कोड है GAURAV, और अगर आप इस कोड को यूज़ करते हो तो आपको मिलेगा 200 से ज़्यादा का डिस्काउंट। सो अभी जाइए और डाउनलोड कीजिए द लीगल इंडियन एप्लीकेशन को। तो दोस्तों चलिए हम चलते हैं डैशबोर्ड पे और आपको दिखाते हैं कि वहाँ पे आपको लॉगिन कैसे करना है, कैसे आपको क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करना है, कैसे आपको अपनी आंसर शीट अपलोड करनी है। सो दोस्तों, सबसे पहले आपको DU के OBE के पोर्टल पे जाना है और यहाँ पर अपना रोल नंबर और पासवर्ड के साथ यहाँ पे लॉगिन करना है। इसके रिलेटेड मैंने वीडियो ऑलरेडी डाल रखी है कि कैसे आपको OBE के पोर्टल पे रजिस्ट्रेशन करना है, तो अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो जाकर देख सकते हो, हमारे चैनल पे मौजूद है। तो यहाँ पर मैं अपने जो यूनिवर्सिटी रोल नंबर है और साथ ही में उसका जो पासवर्ड है OBE portal का, वो यहाँ पे फिल करूँगा और अपनी आईडी लॉगिन करूँगा। सो यहाँ पे आप अपने डैशबोर्ड पे देख सकते हो open book examination की ऑप्शन आ गई है, साथ ही में सीबीसीएस की ऑप्शन है। तो जब आप उस ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आगे आपका इंटरफेस जो है अगला पेज खुल जाएगा, जिसके अंदर आप अपना चेक कर सकते हो कि किस डेट को कौन सा एग्ज़ाम है। कई बार क्या होता है कि आ, कई बार ये शो होता है, शो करता है कि there is no exam on this day, but ऐसा नहीं है, आप अपनी डेट शीट को फॉलो करो। और जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो कि 17 मिनट जो है मेरे एग्जामिनेशन में अभी लेफ्ट है। देखिए ये वीडियो पुरानी है, 2020 में जब मेरा एग्ज़ाम हुआ था तब मैंने रिकॉर्ड कर ली थी।
और मुझे पता था कि आप सब सभी को इस वीडियो की ज़रूरत बहुत ज़्यादा पड़ने वाली है। सो साढ़े नौ बज चुके हैं यहाँ पर मेरे उस दिन के, और यहाँ पे देख सकते हो कि क्लिक here की ऑप्शन जो है यहाँ पे आ चुकी है। और जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक here पे क्लिक करोगे तो आपका नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा, जो कि एक स्टेप होगा आपका पेपर को डाउनलोड करने के लिए। लेकिन क्या होता है कि कई बार पोर्टल पे बहुत ज़्यादा लोग विजिट करते हैं, तो इसलिए यहाँ पे five zero four gateway time out का ऑप्शन आता है। तो इससे चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। एक दो बार जब आप रिफ़्रेश करोगे तो आपका पोर्टल जो है वो रिफ़्रेश हो जाएगा और आप भी पेपर डाउनलोड कर पाओगे। लेकिन जो बच्चे पीसी, लैपटॉप या कंप्यूटर कंप्यूटर पे बैठते हैं या कैफ़े से एग्ज़ाम देते हैं तो उनको इन दिक्कतों का सामना बहुत ही कम करना पड़ता है। ये बेसिकली फ़ोन यूज़र्स के लिए के साथ ही होती है। सो यहाँ पर मैंने जब दो तीन बार रिफ़्रेश किया तो यहाँ पर हमारा पोर्टल जो है आगे खुलना शुरू हो चुका है। और यहाँ पे फिर आपको जनरल कुछ गाइडलाइंस दी जाएंगी जो कि आपको पढ़नी है, अगर पढ़ना चाहते हो पढ़ सकते हो, नहीं तो फिर नीचे बेसिकली आपको यहाँ पे एग्री करना होता है कि हाँ भाई जो भी मैं एग्ज़ाम दूंगा वो फेयरनेस के साथ दूंगा, इसमें कोई भी चीटिंग का ये सब का रोल नहीं होगा, अगर ऐसा कुछ पाया जाता है तो मेरे खिलाफ स्ट्रिक्ट एक्शन लिए जाए। सो यहाँ पे उसके बाद आपको सबमिट करना है। जैसे ही आप सबमिट करोगे तो फिर आपको जो है मेन पोर्टल पे आप चले जाओगे, जहाँ से आपको अपना पेपर जो है वो डाउनलोड करना है और अपनी जो आंसर शीट है अपलोड करनी है। सो यहाँ पे पोर्टल स्लो हो सकता है, इस बात का आप सभी ध्यान रखें, बहुत स्लो चलता है पोर्टल। तो जैसे कि जैसे मैं आपको इंस्ट्रक्ट करता जाता हूँ, जैसे जैसे उसको आप फॉलो करते जाना। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हम लोग नए पेज पे आ चुके हैं और यहाँ पर सारे क्वेश्चन का अलग-अलग ऑप्शन दिया गया है। मींस कि आपको हर क्वेश्चन की अलग पीडीएफ बनाकर अपलोड करनी है, या फिर अगर आप जेपीजी फॉर्म में भी अपलोड करते हो तो आपको अलग-अलग ही अपलोड करनी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जहाँ पे ऐड फाइल के ऑप्शन है उस पर क्लिक करने के बाद अपनी गैलरी में एंटर हो जाते हो, वहाँ से आप अपनी जो भी जेपीजी में सिलेक्ट करना चाहते हो या डॉक्यूमेंट्स में सिलेक्ट करना चाहते हो तो यहाँ पे कर सकते हो। ऊपर आप देख सकते हो यहाँ पे डाउनलोड पेपर की ऑप्शन है, मीन्स कि यहाँ से आप अपना क्वेश्चन पेपर अपने कोर्स का डाउनलोड कर सकते हो। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपके डाउनलोड की ऑप्शन मिल जाएगी पेपर की और यहाँ से आप अपना क्वेश्चन पेपर डाउनलोड कर सकते हो। तो हमारा लगभग क्वेश्चन पेपर डाउनलोड हो चुका है। अगर आप चाहो तो जाकर अपने जो भी डब्ल्यू पी एस या फिर जो भी आपके पास फाइल है उसे देख सकते हो। सो यहाँ पर जब आप अपना पेपर सबमिट कर देते हो, अपलोड कर देते हो, तो व्यू रिस्पॉन्स का भी ऑप्शन आता है कि अपने पेपर को दोबारा से आप देख सकते हो, लेकिन उसके अंदर कोई चेंजेस नहीं कर सकते। एक बार अगर आप सबमिट कर देते हो तो आप उसमें कोई चेंजेस नहीं कर सकते, सिर्फ देख सकते हो। तो जैसे कि मैंने यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन अटेम्प्ट किया है और इसके लगभग मैंने यहाँ पर तेरह पेज लिखे हैं और उसके बाद नंबर दो पर मैंने अटेम्प्ट किया है और इसके मैंने नौ पेज का आंसर दिया है। थर्ड मैंने अटेम्प्ट नहीं किया है, फोर्थ का मैंने आठ पेज में दिया है, फिफ्थ अटेम्प्ट नहीं किया है और सिक्स का मैंने आठ पेज का आंसर दिया है। सो इस तरह से आप अपना जो है चेक कर सकते हो। और इसके साथ ही आपको मैं बता दूं कि जैसे ही आप अपना पेपर सबमिट करोगे तो आपका जो ईमेल एड्रेस होगा, जो रजिस्टर होगा, उसके ऊपर एक कंफर्मेशन मेल भी जाएगी, जो कि ये बताएगी कि आपका पेपर जो है वो सक्सेसफुली जो है सबमिट हो चुका है। अगर आपको ये ईमेल नहीं आती है तो आप एक बार दोबारा ज़रूर चेक कर लीजिएगा।
आशा करता हूँ आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड में शेयर करें और साथ ही में डाउनलोड करें द लीगल इंडियन एप्लीकेशंस को DU LLB की तैयारी करने के लिए, साथ ही अदर LLB Entrance टेस्ट की तैयारी करने के लिए।